यह जून 2016 है और इस वक्त मैं हंग्री में हूँ, जो मध्य यूरोप में है मुझे यहाँ एक महत्पूर्ण रोचक विकास को देखने के लिए आमद्रित किया गया है लेकिन पूर यूरोप में महत्पूर्ण ऐसी कौन सी रोचक और अपरतिम बात है हंग्री वैसे तो एक छोड़ा सा देश है, जिसकी अबादी लगबग एक करोड है किन्तु हंग्री का समाज भी पटा हुआ है यहाँ विशश अधिकार हैं और अधिकार हीन लोग भी हैं यहां कोरे हंगेरियन हैं और रोमा लोग भी हैं और इन लोगों ने डॉक्टर अमबीटकर को खोजा है ऐसा लगता है कि डॉक्टर अमबीटकर भारत से हजारों मील की यात्रकर यहां तक पहुची हैं मैं यहां उस समाज के लोगों से मिलने आया हूँ जिन्होंने डॉक्टर अमबीटकर को अपने आधर्श की रूप में अपनाया है मैं डॉक्टर अमबीटकर स्कूल हंगरी के संस्थापक यानोश से मिला उन्होंने मुझे अपना स्कूल देखाया अंदर प्रवेश करते ही मैंने डॉक्टर अमबीटकर की प्रतिमा देखी मैं उसे ताकता ही रह गया यानोश ने बताया कि यह डॉक्टर अमबीटकर की प्रतिमा भारती राजदूत ने उन्हें भेटती है पूरे हंगरी में डॉक्टर अम्बेटकर की यह एक मात्र और पहली प्रतिमा है भारती दूतावाद से हमारे सम्मन्द बहुत ही अच्छे हैं भारत के नए राजदूत सबसे पहले डॉक्टर अम्बेटकर आये स्कूल में आये उन्होंने डॉक्टर अंबेटकर की मुर्ती हमारे स्कूल को भेट की जो अभी भी हमारे स्कूल में लगी है और सचमुच हमें गर्व है कि पूरे यूरोप में डॉक्टर अंबेटकर की यह पहली प्रतिमा है मेरा जन्म एक बहुत ही गरीब जिपसी बस्ती में हुआ हम साथ भाई बहन है हम एक बहुत ही छोटे से घर में रहते थे हमारी एक छोटी सी रसोई एक कमरा था और जिसमें हम नौ लोग रहते थे और जिपसी लोग यदि अपनी प्रात्मिक सिक्षा पूरी करते हैं तो ठीक है वो फैक्टरी में काम पर जा सकते हैं और अगर हम अपनी प्रात्मिक सिक्षा पूरी नहीं भी कर पाते तब भी हम फैक्टरी में काम पर जा सकते हैं यूरोप में जिपसी होना वास्तों में बहुत बुरी बात है क्योंकि गोरे लोगों के मन में हमारे प्रती बड़ी गलत धार्णा है जो सही नहीं है सभी जिपसीों से बद्बू नहीं आती सभी जिपसी गंदे नहीं रहते ना सभी चोरी करते और छूड बोलते हैं और ना जाने क्या क्या उन्हें नहीं मालूप आम जिपसी कैसे जीवन जीते हैं और वे हमसे मिलना भी नहीं चाते उधारण के तोर पर अगर आप इस गाउं को देखते हैं तो दूसरे गाउं जैसा ही है ये गोरे लोग जिपसीों से कभी नहीं मिलते उनका कोई सम्मंध मित्रता जैसी कोई बात नहीं है वे इस पुर्वागरह से ग्रसित हैं कि अंगेरियन होने का मतलब क्या है और जिपसी होने का मतलब क्या है लेकिन उन्हें सच्चाई का पता नहीं है एक रोमा या जिपसी होने के नाते मेरा चन में एक जिपसी बस्ती में हुआ और उस भेदावे से मुझे काफे जूचना पड़ा केवाल स्कूल में ही नहीं तो जहां भी मैं गई वहां मैंने देखा कि किस तरह से जिपसी के लोगों के साथ दुर्वेवार करते हैं और मैंने तैकिया कि इसके विरोध में मैं लड़ोगी क्योंकि मेरा विश्वास है कि सभी लोग सामान है हम सभी एक ही दुनिया के माना है और हम एक दूसरे से उन बातों पर जो हम तैक नहीं कर सकते भीदबाव नहीं करना चाहिए उधारन के लिए हमारा रंग, भाश, आलिंग या इस तरह की बात है इसलिए मैंने तैकिया कि जब तक मेरा जीवन है तब तक मैं मेरे जैसी परिस्थिती में पैदा हुए लोगों को मदद करती रहूंगी जिपसी या रोमा और हंगिरियन लोगों में या जो रोमा नहीं है इन लोगों में बहुत बड़ा फर्क है उधारन के तौर पर एक बार मैं रेस्टरेंट में चला गया और उन्होंने मुझे बताए कि आप यहां खाना नहीं खा सकते क्योंकि हम जिपसीओं को हमारे रेस्टरेंट में खाना नहीं देते यहां 900 लोग रहते हैं बच्चे पैदल ही स्कूल चले जाते हैं वें गर्मियों की कड़ी धूप में या कड़ी सर्धियों में 3 किलोमेटर पैदल ही स्कूल चले जाते हैं हमारे चाल में तीस कोठरियां है जो रहने के काबिल नहीं है फिर भी हम उनका उपयोग रहने के लिए करते हैं यहाँ पानी और बिजली नहीं है इन घरों में करीब तीन सो लोग रहते हैं हमारे कोई प्रतिनीदी नहीं है इसलिए हमारे साथ कुछ होता है तो हमारी बात कोई नहीं सुनता है क्योंकि हमारी बात रखने वाला कोई नहीं है मुझे लगता है कि हमारे साथ भेदबाव होता है वे चाहते हैं कि हम उनसे दूर छुपे रहें वे हमें छुपाना चाहते हैं ताकि हम उनके रास्ते में ना आएं क्या बताओं मैं तब प्रॉड था जब मैंने माद्यमेक स्कूल में प्रवेश लिया सामनेत लड़के लड़किया जब माद्यमेक स्कूल जाते हैं तब वे 14 साल के होते हैं मैं 22 का था ये समझना मेरे लिए बेहद रोचक था कि इतने गरीब जिपसी वेक्ते भी स्कूल में पढ़ाई कर सकते हैं मैं सचमुच ये नहीं जानता था कि माद्यमेक स्कूल क्या होता है क्योंकि मेरे सामने ऐसा कोई उधारन नहीं था मेरे कक्षा में 18 विद्याती थे जिसमें मैं अकीली ही जिपसी थी मेरे एक सिक्षक मुझे एक ग्रेट दे रहे थे जो कि हंगेरी में सबसे खराब ग्रेट होता है मैं बहुत ज्यादा निराश हो गई मैं सोचने लगी मेरे बाकी बचे इतने ही सवाल सही है मैं उनसे मिलने गई वे सीनियर टीचर थी लेकिन मैंने उनसे कहा माफ कीजे सर किन्तु मैं ये जानना चाहती हूँ कि आपने मुझे एक क्यू दिया आपने पार्ट में जो कुछ सिखाया वह और मेरी पुस्तक में भी मैंने पढ़ी है फिर मैंने कौन सी गल्दी की उसने सहस्ता से कहा आप मेरी क्रास में एक लोती जिपसी हो और आपको अपना ग्रीड पढ़ाने के लिए दूसरे विध्यारतियों से दसकुना ज्यादा जानना ही होगा मुझे सच में बहुत बुरा लगा और मैंने अपनी पीपर फीक दिये और कमरे से बहार निकल गई इसलिए किसी जिपसी को माध्यमिक स्कूल या यूनिवर्शिटी में एक अच्छा विध्यारती बनना इतना आसान नहीं होता ये इसलिए भी आसान नहीं है क्योंकि अगर आप माध्यमिक स्कूल में जाते हैं तो आपको दूसरे जिपसी दिखाई नहीं देते हैं ये बहुत आसान है पहचानना कि यहां जिपसी कौन है क्योंकि हमारा रंग सामला होता है और अगर आप अपने माध्यमिक स्कूल या युनिवरिसिटी की कक्छा में बने रहना चाहते हैं तो गोरे बच्चों से दो गुना ज़ादा पढ़ना पड़ेगा क्योंकि वे आप पर भरोसा ही नहीं करते हैं मेरे लिए स्कूल का पहला सब्ता बहुत ही मुश्किल सा भी था क्योंकि मैंने किसी से बात ही नहीं की थी मेरे कोई मित्र नहीं थे और मैंने उनसे बात नहीं की थी मैं उनसे बात नहीं करना चाहता था और वे भी मुझसे बात नहीं करना चाहते थे मेरे पहली कक्षा में हमारा जूडो का क्लास था और मेरे पास जूडो करने के लिए कोई ड्रेस नहीं था मैंने अपने टीचर से विंती की कि शायद आप मुझे जूडो का ड्रेस दें और उन्होंने वो ड्रेस मुझे दिया लेकिन उसे क्लास रूम में ले आया और मुझे कहा कि वो मुझे सभी के सामने वहीं पहनना होगा वहां के वर लड़के ही थे किन्तु छोटे गाउं से आने की वज़े से मैं शर मिला था और मैंने कहा कि क्या मैं से चेंजिंग रूम में बदल कर आ सकता हूं क्या उन्होंने कहा नहीं ये आपको अभी यहीं पहनना होगा और मैंने उन्हें बताया नहीं मैं नहीं करूंगा और उन्होंने मेरी पिटाई कर दी उन्होंने मुझे एक थपड मारी मुझे उसी कक्षा में रुखना पड़ा और उन सभी के सामने ही कपड़े बदलने पड़े मेरा पुराना हाइज स्कूल बहुत यही बुरा था मेरा परिवार अमेर नहीं है हम गरीब है मेरे पिता अक्सर बेरुजगार रहते थे क्योंकि वे जिपसी है इसलिए यदि उन्हें काम करना ही है तो उन्हें परदेश में जाना पड़ता है जब मैं उस पराने स्कूल में थी वहाँ जब मैं उदास होती थी तो उन लोगों को बहुत खुशी होती थी क्योंकि वो मुझे परिशान देखने में मर्जा लेते थे वो बहुत बुरा था हंगरी की जनसंख्या में 14 से 18 साल के युवा 80 परतिशत होंगे जो सेकेंडरे स्कूल की अंतीम परिक्षा दे चुके हैं लेकिन अगर आप जिपसी एरिया में जाते हैं तो आपको ये 80 परतिशत देखने को नहीं मिलेगा बल्कि आप पाएंगे एक परतिशत से भी कम ये बहुत बड़ा अंतर है उसी देश में, उसी शहर में, उसी गाउं में ये बहुत भेंकरे सिती है कोई बड़ा सदमा जिपसी समाज की अवस्था भार के दलितों जैसी है वे भारिक रूप में वे दूसरों के लिए बंद है और सलिये हवास्तों में संभव नहीं है कि जो जिपसी करके जन में है वो अपनी कभी भी जाती को छोड़ नहीं सकते है अगर आप जिपसी एरिया में रहते हैं तो ये निश्चित है कि आपका जीवन प्रात्मिक स्कूल या उससे भी कम पढ़कर आम लोग की तरह काम करते और सड़क पर मर कर खत्म हो जाएगा इससे जादा कुछ नहीं तब मैं सेकंडरी स्कूल की अंतीम पक्षा में था जब उसने मुझे एक किताब दी डॉक्टर अमबेटकर के जीवन से सम्मन दित वो शायद अंग्रेजी में नहीं वो फ्रेंच भाषा में थी और तीबोर और मिकलोस जो की धममित्र है उन्होंने मेरी सहता की उन्होंने मेरे लिए डॉक्टर अमबेटकर के जीवन समंधी कुछ पन्नों का अनुवाद किया और मैंने उपढ़ा फिर बुद्धिष्ट कॉलेज की प्रवेश्ट परिक्षा में उसके बारे में लिखा ये बुद्धिष्ट कॉलेज के लिए भी नई बात थी क्योंकि वे भी नहीं जानते थे कि डॉक्टर अमबेटकर कौन थे पूरे यूरोप में हमारे भहुत से बौध मित्र हैं अधितर हंगरी में हैं किन्तु हमने कभी भी डॉक्टर अमबेटकर जी का नाम नहीं सुना था डॉक्टर अमबेटकर की जीवनी पढ़ने के बाद मुझे सचमुच मुझे बहुत खुशी हुई क्योंकि मुझे कोई मिल गया था जो हमारे जैसा ही है जो उसी तरह लड़ रहा है जैसी लड़ाई हम अपने काम में लड़ रहे हैं मैं जिपसियों और डलितों के बीच काफी हद तक समानता देखता हूँ उदारन के लिए उनकी परिस्थितियां सरकार के साथ उनके संबंध और यदि उन्हें मौका मिलता है तो वे अपने जीवन को किस तरह से बदलना चाहते हैं जिपसी लोग मूलता है भारत से ही आये हैं और यदि आप सडकों पर चलते हैं और इधार उधार देखते हैं तो आपको जिपसी लोग दिखाई देंगे और यदि आप किसी योरोपियन को भारती व्यक्ति की और जिपसी व्यक्ति की फोटो दिखाते हो और उनसे पूछते हो कि इनमें जिपसी कौन है और कौन नहीं तो वे सही निर्णे नहीं ले पाते कि कौन जिपसी है कौन नहीं जब मैं एगूर से मिला और उससे बात की तो मैं आश्चेर चकित हो गया उनकी मात्र भाषा में से कई शब्द मुझे मिले जो हिंदी भाषा से काफी मिलते जुलते थे एग जो हिंसे तो मिलते थे जो व्या है जैसे बाषा से कला लिए ट्रिक अवाषा या जो हुआट है आथ नहां दे यह क्द दू ट्री स्टर पांच सों एपता ऊक्तो एन्या देस दस ट्वैंटी बिंढ बिंढ डिंढ कोई गयार बिंढ गयारा हमारे बुद्धिष्ट कॉलेज में एक सिक्षक थे जो भारत गए थे 2003 या 2004 मुझे याद नहीं और वे सुबुती से मिले थे और सुबुती ने तीरत्न बौध महासंग के महाराष्ट राज में काम के बारे में बताया और मेरे सिक्षक समझ गए कि सुबुती वही काम कर रहे हैं जैसे तीबोर और मैं दक्षिन पस्चिम हंगरी में करते हैं और उन्होंने सुबुती को मेरा इमेलेटर्स दे दिया उस बड़े आंधुलन को मिल पाना हमारे लिए एक बड़ा अविश्कार जैसा था मेरे मन में भी गहरी इच्छा हुई भारत जाने की और मैंने उनसे कहा कि कृपिया मुझे भी बुलाएं क्योंकि मैं भी देखना चाहता हूँ आपके माराष्ट के काम को और उन्होंने 2005 में मुझे और तीबोर को भारत बुलाया रासल पाइब पारता हूँ आपके मैं भी दाता हूँ अटरान केविश्कार चाहता हूँ यू वल्क में क्योंकि मांकि नाकपूर नाकपूर एक बड़े स्विर हम गयते दंक्रांत्रान त्वर्द ता वो जो छण था जब हमने निर्णे लिया कि हम इस आंदूलन का एक हिस्सा बनना चाहेंगे मित्री रित ने बहुत धे माहसंग के के लोगों से मिली पर हमें सोचा कि डॉक्टर अम्वीटकर का आतरश और सिक्षा और उनके जीवन की अनुभाव का इस्तमाल हम हमारे लोगों को सक्षम बनाने के लिए कर सकते हैं और वे यह जान जाएंगे कि मेरा अपना जीवन बदलना मेरे हाथ में है और मैं जब चाहूं चीज़ों को बदल सकती हूं और मैंने देखा हमारे दलित मित्र नेत्यत्व कर रहे हैं कई कई संस्थाओं का उनके उनके बहुत सारे लड़कियों के होस्टेल लड़कों के होस्टेल बल्कि कॉलेज भी है मिलिन कॉलेज भी मैं वहां गया था और क्या बताओं मैंने सब कुछ पा लिया मैंने जैसे मैंने सारा ग्यान पा लिया वे भगवान यह सब यहां जान घै कि मेरे लोगों और संस्थाओं में जो कमी थी वो यहां मिल गई क्योंकि यहां डॉक्टर अंबेटकर के रूप में बेहतरिन आदर्श है हम अब डॉक्टर अम्बेटकर को नहीं देख पाते किन्तो उनके अनुयाईयों को दलित समाज से आए बौधनों को देख सकते हैं हम ये देख पाए हैं कि वे नए स्कूल शुरू कर पाए नए बालवाडियां नए विश्वविद्याले और यदि वे ये सब भारत में कर सकते हैं तो हो सकता है कि हम इन बातों को हंगरी में भी जिपसियों के लिए कर सकते हैं और हमें विश्वास है कि हम ये कर पाएंगे और जब मैं महराष्ट राज में गया तो वहाँ अपने दलित बौध मित्रों से मिला और मैंने देखा कि बुद्धधम में वे क्या करते हैं उनके लिए बुद्धधम क्या है और उस समय मैंने महसूस किया कि मैं इसी तरह का बुद्धिष्ट बनना चाहता हूँ और इसी तरह का बौधधम मैं हंगरी में अपने लोगों के साथ बाटना चाहता हूँ मैं स्वयम को उनका ही सदसे समझने लगा था क्योंकि हम एक जैसा काम करते हैं वे मेरे जैसे या जानोज जैसे या फिर मेरे घर के अन्य जिपसियों जैसे दिखते हैं ये सही में एक चमतकार ही है कि दलित बौध लोगों ने विशेश तोर पर महाराष्ट्र में अपने आंदूलन में वे क्या करते हैं ये देखना हमारे लिए बहुत ही पेड़ा दाई है और ग्यान की व्रत्थी है 6 दिसंबर को मैं भारत में ही था वहां मैं अनेक लोगों से मिला जो डौक्टर मेटकर जी में बड़ी आस्था रखते हैं उनके मार्ग का अनुसरन करते हैं बहुत सारे लोग हैं जिन में मुझे सच्चा ही दिखाए दी और मुझे लगा कि मुझे भी उनका अनुसरन करना चाहिए हम चाहते थे कि इस आंदोलन से जुड़े और चनवरी 2006 में हमने निलने किया कि ऐसा ही आंदोलन को हम पूरवी रोप में स्थापीत करेंगे जब हम हंगरी वापस आए तब हमने खुद की सहस्था बनाई और उसका नाम रखा जैभीम नेटवर्क हमारी सहस्था का ये नाम बहुत ही महत्पूर्ण मैसेज बना क्योंकि हमारे दलित मित्र एक दूसरे का अभिवादन जैभीम बोल कर करते हैं और उस समय जब बौधों के संख्या बढ़ी तो सोचा की चलो अपना स्कूल बनाते हैं फिर सोचा कौन सा नाम इसके लिए उचित रहेगा जैभीम नेटवर्क का स्कूल है तो डॉक्टर अमबेट का स्कूल ही हो सकता है तो हमने 2007 में डॉक्टर अमबेट का स्कूल की शर्वात हंगेरी में की डॉक्टर अमबेट कर ने डलीत लोगों से कहा की शहरों में जाओ क्यूंकि गाओं के महुल में आपके विकास के लिए बड़े शहरों जैसा पुशक बातावरण नहीं मिलेगा इसी कारण से हम गाओं में आया है इस शेत्र में बहुत ही गरीबी है और यहां रहने की इस्थितियां बहुत ही बुरी है जिपसियों के बस्ती में आप देखेंगे कि घरों के इस्थिति बहुत ही बुरी है और सिक्षा का बड़ा आभाव है यहां केवाल एक वैक्ति है जिसने हाँ इसकूल तक पढ़ाई की थी इस गाउं के जैसे हंगरी में अनेक गाउं है मध्यमवरगी गोरे लोगों ने यह गाउं छोड़ दिये हैं केवल बुजूर्ग गोरे लोग ही यहां रहते हैं जो लोग इस गाउं को छोड़ नहीं पाये हैं वो काफी गरीब है और उनमें अधिकतर जिपसी लोग है इन गरीब लोगों के बहुत से बच्चे हैं जैसे की अफरिका या भिहार में गरीब परिवारों में होता है बड़े पैमाने पर गरीब घरों में इन प्रतिकूल परिस्थितियों में पैदा होने वाले बच्चे उनहीं परिस्थितियों में फस जाते हैं वे इस परिस्थिति से बाहर नहीं निकल पाते और उनके लिए यहां कोई अफसर नहीं है वे अपना पूरा जीवन बहुत ही अलग माहल में बिता देते हैं वे खुद से अलग या बाहर की दुनिया देखी नहीं पाते और डॉक्टर अमबेटकर स्कूल का यही संदेश है कि चलो आजाद हो जाएं उफ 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 इसलिए हम उनके लिए नए दुआर खोलना चाहते हैं जहाँ भे परआई करें और शहरों में जाएैं यूझिवरसिटीज में जाएं नौकरियाँ पाएं हमने यहां से करण्री स्कूल प्रों है लेकिन हमारा ये लक्ष है कि इस सेकेंड्री स्कूल के बाध्यम से इनौवाओं को शहरों में ले जाएं अब मैं डॉक्टर मेटकर स्कूल में सहायक अध्यापक के रूप में काम कर रहा हूँ जब मैंने अपनी हाई स्कूल की पढ़ाई पूरी की तो मुझे लगा कि मैंने यहां आना चाहिए और इस काम में मदद करना चाहिए क्योंकि मुझे ये बेहत पसंद है मुझे लगता है कि यदि मैं बच्चों को पढ़ाता हूँ तो उन्हें बता सकता हूँ कि उन्होंने अपना जीवन कैसे जीना चाहिए किस प्रकार का निर्ने लेना चाहिए शायद मैं उनके लिए एक उदाहरन बन जाऊँ वे मेरे जैसे ही जिपसी हैं इसलिए मैं हमेशा उनसे लगाओ महसूस करता हूँ मैं उनमें से एक हूँ एक जिपसी हूँ बाल विवा यहां एक बड़ी समस्या है फिर चाहे आपको अच्छे लगे या ना लगे यहां सामाने बात है सामाने तह लड़कियों की शादी बारा या तीरा साल में हो जाती है फिर बच्चे होते हैं इसका उनकी सीहत पर असर होता है साथ यह उनका स्कूल जाना भी बंध हो जाता है यह बहुत यच्छी बात है कि डॉक्टर अमबेटकर हाइ स्कूल यहां रोमा जिपसी बस्ती के बीच में है जिस से छात्रा यात्रा की परिशानी से बच जाती है वे गरीब है वे यात्रा का भाड़ा नहीं दे सकते वो रोज स्कूल आने जाने का किराया नहीं दे पाते इसलिए यहां स्कूल होने से उनकी कुछ मूल जरूरत पूरी हो रही है जब वे स्कूल में होते हैं तो हम उनने कुछ भूजन देते हैं और उनके बच्चों को समालने में मदद करते हैं यहां कुछ महिलाए हैं जो एक प्रकार की बालवारी चलाते हैं और बच्चों के साथ में यहां खेलते ही कूधते हैं मुझे लगता है कि यहां की जो सरकारी हाई स्कूल है या प्राइमरी स्कूल है उनमें से डॉक्टर मेटकर हाई स्कूल बहतर है यहां के स्थानी प्राइमरी स्कूल में लगबख सारे बच्चे जिपसी होते हैं जब स्थानी प्राइमरी स्कूल से हमारे बच्चे इस स्कूल में आते हैं तो वे पढ़ और लिख नहीं पाते वे जो पढ़ते हैं वे समझ नहीं पाते उन्हें पहाड़े नहीं आते उन्हें कुछ मालूम ही नहीं होता तो जब हमने अपना काम यहां शुरू किया तो पहले साल हमें उनकी तैयारी करने ही पड़ती है हमें ये कौशले सिखाने होते हैं उन्हें कैसे लिखना चाहिए कैसे गिंती करने चाहिए इस तरह का भरोसा देना पड़ता है विध्यार्थी आठ साल तक प्राइमरी स्कूल में बिताते हैं और फिर भी उन्हें कुछ मालूम नहीं होता शिक्षक बच्चों को पढ़ाना नहीं चाहते क्योंकि वे जिपसी बच्चे हैं वे आठ साल यहां बिताते हैं और उन्हें कुछ नहीं आता 2009 में एक स्लुवाकियन संस्था हमारे गाउं में आई थी और उन्होंने स्टडी प्रोग्राम की शुरुवात की थी मुझे समझ में आये था कि मेरे जीवन में परिवर्तन के वल शिक्षा के माध्यम से ही हो सकता है हमने एक नाटक तयार किया डाक्टर अमबेटकर स्कूल ने मुझे उस नाटक को पेश करने के लिए आमंत्रित किया इसलिए मैं अपने लोगों के साथ उस स्कूल में गया और मुझे वह स्कूल बहुत ही पसंद आया तीन साल पहले पोलिस हमारे बस्ती में आई थी और बस्ती के सभी लोगों की उन्होंने पिटाई की थी उसके बाद हमत करके मैंने स्कूल के हेड मास्टर से पूझा की क्या मैं वहाँ जा सकता हूँ और अपनी शिक्षा की सुरुआत कर सकता हूँ मेरे मात पिता ने यह स्कूल खोजा जो बहता है उन्होंने मुझे बताया कि यदि मुझे स्कूल पसंद नहीं आएगा तो मैं किसी दूसरे स्कूल में जा सकती हूँ लेकिन मुझे यह सच में बहुत पसंद आया जब मैं डाक्टर अमबिटकर हाई स्कूल में गया तो पहले तीन मेने मेरे क्लास के बच्चे मेरी नकल उतारते थे क्योंकि सेकेंडरी स्कूल में कम उम्र के बच्चों के बीच मैं ही अकेला तीस साल का आदमी बैठा था लेकिन उसके बाद हम दोस्त बन गए और हम दोस्त हैं यह स्कूल बहतर है क्योंकि आप लोग अलग है आप शायद सामले रंके हैं यह अलग कपड़े पहनते हैं मुझे नहीं पता लेकिन यह यह माइने नहीं रखता क्योंकि यह हर इंसान एक समान है तो यह अल्ग बीमुजँ मैरे इंसान पाते हैं किस तरह बहतर जीवन पाया जा सकता है और धर विटरण के लिए मैं वुदापेस्ट में यॉनिरसिटी जाना चाहती हूँ इस Salt came बहते हैं पहले यहां नहीं चाहती थि हमारे हाइ स्कूल में कुछ समय बिताने के बाद मैं अपने विद्यार्थियों में परिवर्तन देखता हूँ उधारण के तौर पर जब हम उन्हें डॉक्टर अमबेटकर के बारे में बताने की शुरुवात करते हैं और कैसे वे गरीब परिवार से थे तो वे अपना संबंद उन से चोड़ पाते हैं क्योंकि वे भी गरीब परिवार से आते हैं डॉक्टर मेटकर के बहुत से भाई बहन थे और हमारे विद्यार्थियों के भी बहुत से भाई बहन हैं वे डॉक्टर मेटकर की परिस्थितियों की कल्पना कर सकते हैं उनके पास क्या था और उनकी परिस्थितियों को देख सकते हैं इसलिए मैं डॉक्टर मेटकर और उनके विचारों के बारे में बात करता हूँ तो वे उसे समझ सकते हैं वे उस विचारधारा से आसानी से अन्तिम प्रक्षादी है इन युवाओं में से अधिकतर इस डिगरी के बज़ा से नोकरियां खोच पाएंगे लेकिन हम कोशिच कर रहे हैं कि उन्हें युनिवर्सिटी में भेजें यह अगला कदम है जब मैं डॉक्टर अम्बेटकर हाई स्कूल में आया था तब मुझे गणित विशय के बारे में नक्षो के बारे में बुद्धिस्म के बारे में कुछ भी पता नहीं था उन्होंने मुझे बहुत ही महत्पून और मज़ेदार विशय पढ़ाए जयभीम नेटवर्क और डॉक्टर अम्बेटकर स्कूल हंगरी के संस्थापक और इसे चलाने वाले लोग त्री रतन बौध महासंग के दम मित्र हैं हम सभी मेरे मित्र धमचारी सुभूती से मिले जो त्री रतन बौध महासंग के जेष्ट सदस्य भी हैं सुभूती जी हर साल इस स्कूल में आते हैं और स्कूल की प्रगती कैसी हो रही है इसके बारे में इनके साथ चर्चा करते हैं, सलामश्वरा करते हैं और उन्हें धार्मिक विकास के लिए मदद भी करते हैं हंगरी में विद्ध्यार्थी सामान ने इसकुल में आम तोर पर एक दूसरे के बिल्कुल पीछे बैठते हैं जिससे उन्हें सामने वाले विद्ध्यार्थियों की पीट नसर आती है और टीचर की केवल आखें दिखाई देती हैं लेकिन हमने सोचा यह परियापत नहीं है हमने सोचा कि किसी बात को सीखने में समवात का होना एक महत्पूर्ण बात होती है इसलिए हमने कुर्सियों को गोलाकार या अर्धचंद्राकार रूप में क्लास में रखा केवल अपने टीचर को प्रतिसाद देने तक ही सिमित रहने के बजाए यदि वे सब को प्रतिसाद देते हैं तो वो बहतर है क्योंकि यदि मैं उनके पीछे बैठा हूँ तो शायद मेरी बात उनके लिए महत्पूर्ण नहीं होगी लेकिन यदि मैं उनमें से एक हूँ जो समान है तो मेरा मत शायद महत्पूर्ण हो सकता है मुझे लगता है कि सरकार दोरा चलाई जारही स्कूलों में मुख्य जो भेध है वह यह कि वे जिपसियों को सिखाना ही नहीं चाहते वे सिर्फ हमें किताबे थमा देते हैं और कहते हैं जो पढ़ना चाहते हो वह पढ़ो लेकिन डाक्टर अमबेटकर हाई स्कूल के सिख्षक चाहते हैं कि हम सेकेंडरी लेवल का डिप्लोमा प्राप्त करें इसलिए जैसे भी संभा हो वे हमें मदद करते हैं वे हमारे एक्स्ट्रा क्लासेश लेते हैं विशे को समझाने के लिए ज़्यादा समय देते हैं और आप इसका वास्तों में अनुभव करते हैं कि वे हमें मदद करने में पूरी तरह से प्रतिवद्ध हैं 14 साल की उम्र में भी किसी मीडिया या किसी घटना को समय और इस्थान के रूप में पेश करना उन्हें नहीं आता इसलिए सबसे पहले हमने नक्षा खोला और हर बात को नक्षे के ऊपर रख दिया और इस समय के संदर्म में भी वही समस्या है इसलिए हमने हर कक्षाग में टाइम लाइन निर्मान किये और हर मत पूर्ण घटना और व्यक्ति को टाइम लाइन पर हम दिखाते हैं आप चित्रों को देख सकते हैं आप टाइम लाइन को देखते हैं दॉक्ट्टर अमेडकर से सम्बंदित सभी बातों को हमने टांसफाले צालीна पर दिखाया है। हर समय हम दॉक्टरेमडकर के जीवनी विचारों के और नारों के संपर्क में आते हैं। आप दीवारों पर नारों को देख सकते हैं। डॉक्टर अम्बेटकर का जीवन चरित्र और उनके कायरे का अर्थ ऐसा कोई विशे हमारे हाई स्कूल में नहीं है लेकिन यह सभी जगा मौझूद है इतिहास के दृष्टी से वो वहाँ है और भुगोल में भी है हमारे विद्यार्थी हंगरी के दूसरे किसी भी हाई स्कूल के विद्यार्थियों की तुल्ना में भारत के बारे में अधिक जानकारी रखते हैं हम बुद्धम भी सिखाते हैं लेकिन वो हमारा मुख्यों देश नहीं है क्योंकि हमारे अधिकतर विद्यार्थी इसलिए हमें ये देखना होता है कि कौन से बिंदु पर वे डॉक्टरम बेटकर के साथ बुद्धम के साथ जुड़ सकते हैं और ये मानवी अधिकार है भारत का स्थित्व हमारे स्कूल में बड़ा ही रोचक और महत्पूर्ण है वो यहां से दूर है ऐसी कोई बात नहीं है वो ऐसी बात है जो हर समय क्लासरूम में मौझूद है और हर समय हमारे करिक्रम का हिस्सा होता है हम डॉक्टर अम्बेटकर के बारे में बहुत सी बाते यहां सीखते हैं और कल हमने ध्यान भी किया जब मैं ध्यान करती हूँ तो मुझे बहुत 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 महसूस होता है और मुझे शान्ती महसूस होती है इसलिए यह वास्तों में बहुत अच्छी बात है इस तोरों डॉक्टर अम्बेटकर हाई स्कूल में हंगरी के शिक्षा मंत्री भेट देने आये थे इस अफसर पर मुझे डॉक्टर अम्बेटकर जी के शिक्षा प्रणाली से कैसे वंचित और उत्पीडित लोगों का उत्थान हुआ इसके बारे में प्रस्तुति करण करने के लिए आमलत्रित किया गया था इस कार्कियम की शुरुवात खुब सूरत संगीत से हुई यह डॉक्टर अम्बेटकर स्कूल के शात्र थे लॉक्टर अम्बेटकर से कात्र थे अच्छूतों के जीवन में महान परिवर्दन आया है आमबेटकर आधनिक भारत की महानस्ती है जिनोंने नीती, मियम और सम्विधान बनाए है हमारी स्थिती अच्छी है अभी हमारी नई शर्वात है लेकिन मुझे लगता है कि हमारे स्थिती काफी अच्छी है हमारे जादा सजादा विद्यार्थी माद्यमिक सेकंडरे स्कूल की सिक्षा पूरी कर रहे हैं और विश्विद्यालाई में प्रवेश ले रहे हैं भारतियों की तुल्णा में ये कुछ भी नहीं है क्योंकि अग मैं आपको बताओं कि हमारे सौब विद्यारतियों ने माद्धिमिक सिक्षा पूरी की तो आपके लिए ये आकड़ा ना के बराबर है लेकिन हमारे लिए ये बहुत बड़ी संख्या है अगले साल माद्धिमिक सिक्षा का डिप्लोमा मेरे पास होगा जिससे कि मैं एक सिक्षक बनने के मेरे सपने के एक कदम और नज्जीक पहुँच जाऊंगा मैं वुड़ा पेस्ट में विश्विध्यालाय में जाऊंगी और अंतरास्टी सिक्षा का अध्यन करूंगी और अब हमारे साथ बहुत से महाराष्टियन मित्र हैं जो की हमें इस काम में मदद कर सकते हैं अब इससे आगे हम अकेले नहीं हैं भारत को हम दन्यवाद देना चाहते हैं क्योंकि डॉक्टर अंबेटकर के जीवन तथाकार का अनुसरान करने वाले आंदोलन के उधारन के बगएर हम इस हाई स्कूल के निर्वान नहीं कर पाते डॉक्टर अंबेटकर की मित्यू नहीं हुई है क्योंकि यदि मैं आपकी आखों में देखता हूं तो मैं उन्हें आपकी आखों में देख सकता हूं और मैं डॉक्टर अंबेटकर के जीवन के बारे में हंगरी के बहुत से डोगों को बताना चाहता हूं और उन्हें पाकर हम खुशी और गर महसुस करते हैं करते हैं करते हैं करते हैं